आ गया आ गया आ गया। फाइनल सेमेस्टर हो चाहे थर्ड सेमेस्टर हो, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर हो, चाहे बैक पेपर हो, सभी को यहाँ पर पास कर दिया गया। इस यूनिवर्सिटी ने बिना एग्जाम कराए किया गया पास। अभी अभी जस्ट तुरंत देख पा रहे हैं दोस्तों, अभी अभी जस्ट तुरंत ये इन्फॉर्मेशन आए हैं और सभी के लिए यहाँ पर जो रिजल्ट घोषित कर दिया गया, कौन सा रिजल्ट आया है, कहाँ से आया, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। अगर थोड़ा सा भी वीडियो अगर अच्छे लगे दोस्तों तो आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं हाथ जोड़कर इस वीडियो को दूसरे स्टूडेंट के पास ज़रूर से ज़रूर भेज दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और उसके बाद दोस्तों आप सभी अपने विचार हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए पूरी न्यूज़ पूरी खबर दिखाते हैं और आपको बताते हैं। यहाँ पर दोस्तों फार्मूला अपनाया गया 80-20 का फार्मूला अपनाया गया। 80-20 का फार्मूला क्या होता है पूरी डिटेल में जनाएंगे। 80-20 के फार्मूले पर असाइनमेंट और, और असेसमेंट और असाइनमेंट पर बनाया गया रिजल्ट। बैक पेपर वाले को भी बिना एग्जाम पूरी पूरी कराई गई रिजल्ट कराई गई गई है डिग्री। कोरोना में कोरोना संकट में छात्रों के हितों का हवाल हवाला देते हुए यूजीसी गाइडलाइन को दरकिनार कर दिया गया। यूजीसी को यहाँ पर दोस्तों कह दिया गया यूजीसी के कोई गाइडलाइन हम नहीं मानेंगे, जो करना है कर लो, हम किसी भी प्रकार कोई यूजीसी का गाइडलाइन यहाँ पर हम नहीं मानने वाले हैं। जो करे हमको जैसे भी करे, मेरा यूनिवर्सिटी हम जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। नीचे कमेंट लिखिएगा दोस्तों, क्या इन्होंने सही किया या गलत किया। इन्होंने कहा गया है कि पश्चिम बंगाल के टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने बिना एग्जाम कराए यूजी और पीजी कोर्सेज के फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट जारी कर दिया गया। यूनिवर्सिटी ने मौजूदा सेमेस्टर और असेसमेंट और असाइनमेंट के 80-20% के फॉर्मूले को आधार बनाकर रिजल्ट तैयार किया गया। बैक पेपर वाले वाले छात्रों को भी बिना एग्जाम कराए ग्रेस मार्क्स के साथ पूरी डिग्री पूरी डिग्री डिग्री पूरी कराई गई। पश्चिम बंगाल की मौलाना अबुल अबुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी, यही यूनिवर्सिटी में दोस्तों आप सभी का रिजल्ट घोषित कर दिया गया बिना किसी परीक्षा का। इसमें यह भी कहा गया ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय और गृह मंत्रालय के निर्देशों को मौजूदा परिस्थिति में लागू करना उचित नहीं समझा। क्या इन्होंने सही समझा? एम ए के यू टी मुक्त जो, जो है ये यूनिवर्सिटी है दोस्तों, क्या इन्होंने सही समझा या नहीं? मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो गृह मंत्रालय ने जो निर्देश जारी किया गया था इसको ठुकरा दिया गया, कहा कि किसी का हम नहीं मानेंगे, चाहे जो करना है कर लो। तो क्या इन्होंने सही किया या गलत के नीचे कमेंट लिखिएगा अपना विचार जरूर। इसके साथ दोस्तों 6 जुलाई को जारी यूजीसी की गाइडलाइन के तहत फाइनल सेमेस्टर के एग्जामिनेशन नहीं कराए कराए हैं। यूनिवर्सिटी ने यूनिवर्सिटी ने यूजी की गाइडलाइन यूजीसी की गाइडलाइन से पहले 30 जून को फाइनल सेमेस्टर छात्रों के रिजल्ट का जो फॉर्मूला लागू करने के लिए आदेश जारी किए थे उसी के तहत रिजल्ट जारी किया गया। दोस्तों 30 जून से पहले पहले ये जो अपना फॉर्मूला लागू कर दिया गया था कि हमारे यूनिवर्सिटी में बच्चे इसी प्रकार से पास होंगे।
उसी फार्मूला को यहाँ पर लगा दिया गया। फिर लिखा हुआ यूनिवर्सिटी के एग्जाम कंट्रोल डॉक्टर Subhash Singh Dutt ने की ओर से इस बारे में नोटिफिकेशन जारी किया गया। इसमें बताया गया है कि यूनिवर्सिटी ने यूजी पीजी के फाइनल सेमेस्टर छात्रों को रिजल्ट पब्लिश पब्लिश कर दिया गया। यहाँ पर साफ साफ दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यूजी और पीजी का जो फाइनल सेमेस्टर है उनका रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया। रिजल्ट जो है यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जारी किया गया है, जिसको आप स्कोर के तौर पर देख सकते हैं। कुछ दिन के बाद दोस्तों यहाँ पर वाई जी पी और डी जी पी और एम ए आर स्कोर भी अपडेट हो जाएगा, तो यानी कि इन सभी कोर्सेज को भी यहाँ पर रिजल्ट दे दिया जाएगा। इसके साथ साथ एग्जामिनेशन कंट्रोल की ओर से कहा गया कि कोरोना महामारी में देखते हुए यूनिवर्सिटी ने मूल्यांकन की जो वैकल्पिक व्यवस्था लागू की गई थी उसके आधार पर ही रिजल्ट जारी किया गया। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर बता दें जो ये जो यूनिवर्सिटी है इसमें गाइडलाइन के बाद बिना एग्जाम कराए छात्रों को रिजल्ट जारी किया गया। अब इससे दूसरे राज्य के विश्वविद्यालय और उनके अधिकारियों पर क्या असर पड़ेगा ये देखना होगा। अब यूजीसी एक्ट और केंद्र के निर्देशानुसार क्या होगा, मंत्रालय के एक एक जैसे नियम नियम पूरे देश में लागू करने की कोशिश कैसे पूरी होगी। जब एक राज्य राज्य की यूनिवर्सिटी ये फैसला ले सकती है तो दूसरे राज्य भी ये विकल्प चुने चुन विकल्प खुलेगा। तो दोस्तों बंगाल ने ले चुका है यूनिवर्सिटी, क्या इग्नू को भी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नीचे कमेंट लिखिए कि हाँ कुछ भी हो जाए आप सभी एकदम तो एकदम रुके नहीं, एकदम लड़े, इग्नू को भी करना पड़ेगा। आपको यही चीज़ यूनिवर्सिटी कहना है कि इस यूनिवर्सिटी ने क्यों किया गया, जब ये यूनिवर्सिटी कर सकता है तो इग्नू को भी करना पड़ेगा। कोई भी परीक्षा नहीं देने जाएंगे तो नहीं देने जाएंगे। आप नीचे कमेंट लिखिए क्या आप परीक्षा देने जाइएगा इग्नू का या नहीं जाइएगा। दोस्तों नीचे कमेंट लिखिएगा जरूर। ये यूनिवर्सिटी ने यह फॉर्मूला अपनाया, यूनिवर्सिटी अठारह बीस के फॉर्मूले पर रिजल्ट तैयार किया है। अस्सी फीसदी अंक सेमेस्टर के दौरान चले असेसमेंट के आधार पर किए गए। इसमें पचहत्तर फीसदी असेसमेंट और पाँच फीसदी असेसमेंट शामिल है। लॉकडाउन के दौरान सभी सभी की अटेंडेंट ऑनलाइन क्लास मानी गई। बाकी बीस प्रतिशत जो अंक असाइनमेंट में में दिए गए। एक एक या एक से ज़्यादा बैक पेपर वाले छात्रों को पिछले परफॉर्मेंस के आधार पर ग्रेस मार्क देकर उनकी डिग्री पूरी कराई गई। दोस्तों यहाँ सबसे मस्त बात यह है कि जो बैक पेपर थे, एक पेपर या दो पेपर में जितने भी लगे थे सभी को ग्रेस मार्क देकर उन डिग्री को जो है सभी का सभी डिग्री को यहाँ पर करार दे दिया गया है। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी ने रेगुलर और सभी बैक पेपर वाले छात्रों के लिए फॉर्मल एग्जामिनेशन के देने का विकल्प रखा है गया। कोई छात्र अपने मार्क्स अपग्रेड करना चाहेंगे तो ऐसी स्थिति में परीक्षा देकर अपना रिजल्ट अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक बहुत ही राहत भरी खबर है आप सभी के लिए। दोस्तों यही जो मुक्त जो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी है टेक्नोलॉजी जो कि वेस्ट बंगाल में है, इसी ने ही आप सभी के लिए यहाँ पर रिजल्ट पब्लिश कर दिया। इनका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर ऑफिशियली तौर पर यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ चुका है, बीस तारीख को अभी अभी जस्ट तुरंत ही आ चुका है। यहाँ पर सभी का सभी जो दोस्तों रिजल्ट यहाँ पर जारी कर दिया गया, जिसे आप देख देख।
यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों सभी का जो यहाँ रिजल्ट जो है पब्लिश कर दिया गया है और, और सात दिन के भीतर भीतर इन सभी जो कोर्सेस है वो वाई जी पी ए इन सभी का भी रिजल्ट अपडेट स्कोर जो है मार्क्स यहाँ पर स्कोर अपडेट कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों इनके जो वेबसाइट है, इनके वेबसाइट पर यहाँ पर दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर रिजल्ट सर्टिफिकेट चेक करने के लिए यहाँ पर एक टैब खोल दिया गया है। इस रिजल्ट के यहाँ पर क्लिक अगर कोई भी स्टूडेंट रिजल्ट को यहाँ पर सर्च कर सकता है अपना जो भी चीज़ रिजल्ट है दोस्तों यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ रिजल्ट अपने हिसाब से यू जी पी जी जो भी कोर्सेस यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे हैं या सभी का सभी रिजल्ट आप आसानी से यहाँ से देख सकते हैं, किसी को कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा, आराम से यहाँ पर रिजल्ट अपना सर्च कर सकता है, सभी का यहाँ पर दे दिया गया। अब आप सभी नीचे कमेंट लिखिए दोस्तों, जब ये एक छोटा मोटा यूनिवर्सिटी है और वो एक डिसीजन ले सकता है तो इग्नू इतने बड़ी यूनिवर्सिटी है तो आखिर क्यों नहीं ले सकता है? ये भी ले सकता है, लेकिन क्या सोचते हैं कि कोरोना कोरोना जो है नहीं होंगे? दोस्तों आपको क्या विचार करते हैं, आप क्या चाहते हैं, इग्नू को भी इसी टाइप से ही डिसीजन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? आप सभी नीचे आंदोलन करें, एकदम जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके नीचे कमेंट लिखे, नहीं जब यह यूनिवर्सिटी कर सकती है तो इग्नू को भी करना पड़ेगा। इस टाइप से करके पूरा मैसेज भर दीजिए, एक डेढ़ लाख मैसेज कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, अब वीडियो को एक डेढ़ लाख आदमी के पास पूरा भर पूरा सेंड कर दीजिए। और लाइक तो पूछना ही मत, जो भी वीडियो देखने से पहले पहले लाइक का बटन ही दबा दीजिए। अगर इस टाइप से करते हैं दोस्तों तो ये वीडियो सच में वायरल हो जाएगा, और वायरल होगा यानी कि इन इग्नू में भी परीक्षा रद्द हो चुका। तो अगर आप सच में इग्नू की परीक्षा ज़बरदस्त तरीके से रद्द करवाना चाहते हैं, अगर ईमानदारी से रद्द करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा आपको। क्योंकि देखिए दोस्तों कितने कुछ दिन के बाद और यूनिवर्सिटियां रिजल्ट आए उसकी भी वीडियो हम बनाएंगे, देखिएगा कितनी यूनिवर्सिटियां। तो जब इन सारी यूनिवर्सिटियां जब बिना परीक्षा दिए हुए लगातार रिजल्ट घोषित कर रहे हैं तो आखिर इग्नू क्या चाह से चाह रही है? क्या इग्नू सिर्फ पैसा कमाने का एक मोटिव है? क्या इग्नू इसलिए पैसा लेना चाहती है ताकि विद्यार्थियों का बैक पेपर लग जाए और उससे क्या मोटी मोटी रकम ऐठे? क्या इसीलिए इग्नू परीक्षा लेना चाहती? क्या चाहते हैं दोस्तों आप सभी नीचे कमेंट क्यों नहीं लिखते हैं? आपका जवाब एक बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, लेकिन आप सभी शायद नहीं समझते। वीडियो आते हैं देखते और दुम दबा के ऐसे भागते लगता है इस चैनल में कभी भी विजिट नहीं करिएगा। दोस्तों ये चैनल आप सभी के लिए बनाया गया, आप सभी के हित में, student research सिर्फ आपका है, तो आप सभी इसको सपोर्ट करिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को फैलाइए, लोगों के पास भेजिए, तब ना लोग जानेंगे। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इस चैनल के बारे में नहीं जानते, तो उसमें आप सभी को सपोर्ट चाहिए ताकि हम देखिए सपोर्ट इसलिए मांग रहे हैं कि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अगर लोगों के पास पहुंचेंगे तो आवाज़ उठेंगे, एकता में ही बल है कहा जाता है।
जब एकता में ही बल है, यानी कि देखा जाएगा कि बहुत सारा ऐसा मैसेज किया गया जब वो यूनिवर्सिटी एक्शन ले सकते हैं। सोचिए कि यूजीसी के गाइडलाइन आने के बाद भी कितना हिम्मत इस यूनिवर्सिटी का कि यूजीसी के गाइडलाइन आने के बाद भी यहाँ पर इन्होंने रिजल्ट तक का घोषित कर दिया गया। सभी बच्चे कितने ज़्यादा खुश होंगे आप खुद सोच सकते हैं। एक कोरोना जो है महामारी जो फैल चुकी है उसको कितने अच्छा सेफ्टी से ये गवर्नमेंट ले लिया गया। इग्नू को भी इसी प्रकार से लेना चाहिए और बाकी जितने भी भारत में तमाम यूनिवर्सिटियां हैं, चाहे यूजीसी का गाइडलाइन को फॉलो हो चाहे नहीं हो, किसी से कोई मतलब नहीं। हम अपना देश बचाएंगे, हम अपना राज्य बचाएंगे, हम अपना डिस्ट्रिक्ट बचाएंगे, हम अपना घर परिवार बचाएंगे। बस रिजल्ट घोषित कर दे बिना परीक्षा का, हम यही चाहते हैं। आप क्या चाहते हैं? अपने विचार हमारे साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। हमारे साथ जरूर बने रहिए क्योंकि हम यहाँ पर देते हैं लेटेस्ट खबर जो आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। चलिए दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।